अगर आपको मैं कहूँ कि बिना गन्ने के आप घर पे गन्ना का जूस बना के तैयार कर सकते हो तो आप यकीन नहीं करोगे। नमस्कार, मेरा नाम सीता कुमावत और मेरे चैनल Sitas Cooking में आपका एक नए वीडियो में स्वागत है। आज बिना गन्ने के हम गन्ने जैसा जूस बना के तैयार करने वाले हैं। आप वीडियो को एंड तक देखना, पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना। गन्ने का जूस बनाने के लिए मैंने कोई गन्ना वन्ना नहीं लिया है, मैंने लिया है थोड़ा सा गुड़। गुड़ को मैंने टुकड़े कर लिए है और थोड़े से लिए मैंने पुदीना के पत्ते और एक नींबू लिया है। इसका ही हम गन्ने के जैसा ही सेम टू सेम जूस बना के तैयार करेंगे। सिर्फ आप वीडियो को एंड तक देखना और पसंद आए तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलिए। ये गुड़ के मैंने छोटे-छोटे टुकड़े करके लिए है। आप चाहो तो अपनी पसंद से कोई भी देसी वाला या फिर आपके पास में जो गुड़ हो वो आप ले सकते हो। मैंने मिक्सिंग के बाउल में डाल दिया है और पुदीना का पत्ता भी डाल दिया है। पुदीना का पत्ता अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो, लेकिन गन्ने वाले के पास से हम गन्ना लेते हैं तो पुदीना का पत्ता, काला नमक, काली मिर्ची का पाउडर वगैरह वगैरह मसाले डाल के हम ये गन्ने का जूस देता है। तो मैंने गुड़ डाल दिया है, काला नमक डाल दिया है और आठ दस मैंने काली मिर्ची डाल दी है, पुदीना के पत्ते डाल दिए है। अभी एक नींबू का रस भी डाल देंगे। एक नींबू लिया मैंने, इसका बीज निकाल देंगे ताकि जूस में कड़वापन नहीं आए। ये देख सकते हो, इस तरीके से नींबू का रस निकाल के इसमें डाल देना है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और एकदम सेम टू सेम हम मार्केट जैसा गन्ने का जूस बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा हम जूस बनाएंगे। गर्मी के मौसम में आप घर पे ही ऐसा गन्ने का जूस बना के तैयार कर सकते हो। आपको पता ही नहीं चलेगा कि हमने ये गन्ने का जूस बनाया है कि गुड़ का जूस बनाया है, क्योंकि गुड़ भी तो गन्ने से ही बनता है। इसके लिए मैंने गुड़ से आपको जूस बना के बताया है। आपकी फैमिली में सबको पसंद आएगा। अभी मैंने इसमें ढेर सारी आइस क्यूब डाल दी है, ठंडा ठंडा अच्छा लगेगा। अगर आपको बर्फ़ नहीं डालना है तो आप बर्फ़ की जगह ठंडा पानी भी डाल सकते हो, लेकिन ठंडा ठंडा पियेंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। गर्मी के मौसम में बहुत ही अच्छा लगता है ठंडा ठंडा। अभी मिक्सिंग के बाउल को ढक्कन लगा देंगे और इसको बारीक पीस लेंगे। अभी इसको बारीक मैंने पीस लिया है। सारी चीज़ें अच्छे से पीस के तैयार हो गई है। ये देख सकते हो, आपको पता ही नहीं चलेगा ये गन्ने का जूस बनाया है कि गुड़ का जूस बनाया है। एकदम टेस्ट वही गन्ने वाला ही आएगा। आप एक बार मेरे बताए हुए तरीके से गन्ने का जूस इसी तरीके से बनाना और एंजॉय करना, आपकी फैमिली में सबको पसंद आएगा। ये देख सकते हो, गन्ने का जूस हमारा बन के तैयार हो गया है। अभी इसको सर्व कर लेंगे। अपनी पसंद से कोई भी गिलास में डाल के आप सर्व कर सकते हो। बहुत ही गजब का बनता है और गर्मी के मौसम में ठंडा ठंडा इसी तरीके से आप जूस बना के तैयार कर सकते हो। और कोई भी मेहमान आ जाए अचानक से तो उनको भी बना के पिला सकते हो और आपके मेहमानों की खातिरदारी आप कर सकते हो। ये देख सकते हो, एकदम मसालेदार हमारा गन्ने का जूस बन के तैयार हो गया है, एकदम झागदार। आपको पता नहीं चलेगा एक बार बना के पियोगे तो कि हम मार्केट से लेके आए हैं, घर पे की गुड़ से बनाए हैं। थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे पुदीना की पत्ती से। मेरा आज मन कर रहा था कि मैं ठंडा ठंडा गन्ने का जूस पीऊँ, लेकिन जाऊँ तो जाऊँ कैसे, गर्मी इतनी पड़ रही है, भयानक गर्मी पड़ रही है, बाहर निकलने का मन ही नहीं कर रहा है।
इसके लिए मैंने सोचा कि मुझे बाहर भी नहीं जाना पड़े और गन्ने जैसा जूस बना के मैं ठंडा ठंडा घर पे ही इंजॉय कर लूँ। तो मैंने सोचा गुड़ भी तो गन्ने से ही बनता है, क्यों ना मैं गुड़ से ही गन्ना का जूस बना के तैयार कर लूँ। फिर मैंने गुड़ का जूस बनाया और सबको पिलाया। मेरी फैमिली में सबको पसंद आया। आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नए वीडियो में।